Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड यूजफुल होने वाली। फाइनली इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Realme 12 Pro 5G के फ़ोन में नंबर कॉपी कैसे करेंगे। नंबर को आप कॉपी करना चाहते हैं सिम से फ़ोन में, फ़ोन से सिम में या ईमेल आईडी में, कहीं भी नंबर कॉपी करना किसी भी तरीके से, तो आप नंबर कॉपी कर सकते हैं। चलिए आपको दिखाएंगे क्या आपको करना है। कॉन्टैक्ट नाम से एक ऐप होगा आपके फ़ोन में, इसको ओपन कर लीजिए। कॉन्टैक्ट नाम से आप इसको जैसे ओपन करते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पर मिलता है। राइट साइड सबसे नीचे फिक्स एंड मैनेज नाम से ऑप्शन है, आपको फिक्स एंड मैनेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे ऊपर की साइड एक ऑप्शन आपको मिलता है export to file. Left side में ये ऑप्शन है, ऊपर की side export to file. Export पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे सभी को हम सेलेक्ट कर लेंगे। सभी ऑप्शन को आप चूज कर लीजिए, जिसमें आपका नंबर होगा सभी को चूज कर लीजिए। यहाँ पे एक्सपोर्ट टू वीसीएफ फाइल का ऑप्शन है राइट साइड, हम इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ये फाइल सेव करने के लिए ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे आ जाता है। तो इस फाइल को हम यहाँ पे सेव कर देंगे। इसका नाम भी आप चेंज कर सकते हैं ताकि आपको याद रहे। तो इस फाइल को हम सेव कर दिए। अब इसके बाद हमें करना है इंपोर्ट। राइट साइड ऊपर की साइड आप लोगों को इंपोर्ट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन है, एक्सपोर्ट हो गया है। अब इंपोर्ट पर हम क्लिक करेंगे। इंपोर्ट फ्रॉम फाइल पर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको नंबर कहाँ पे कॉपी करना है, ईमेल आईडी में, सिम में, जहाँ पे नंबर आपको कॉपी करना है या आपको अपने वीवो अकाउंट में, सॉरी जो है आपको अपने रियलमी अकाउंट में कहीं भी नंबर कॉपी करना है तो उस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप उस फाइल पर क्लिक कर दीजिए। उस फाइल पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं जो आपने सेव किया था और एक एक्सपोर्ट हो जाती है, इंपोर्ट हो जाती है। तो इस तरीके से नंबर आपका कॉपी हो जाता है। यही तरीका नंबर कॉपी करने का।